दोस्तो श्रीमत भगवत गीता के चटवे अध्याई के चटवे शलूक में यूगी राज श्री कृष्णे ऐसा बोलते हैं कि जिसने मन को जीत लिया उसके लिए मन सर्विसरेश्ट मित्र है कि तू जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रू बना रहेगा और इस बात को दुस्तो आज के समय में हम कह सकते हैं कि यह मन यहां वहाँ डूलता रहता है और उस आनन्द की प्राप्ती के लिए विक्ती का काफी समय बरबाद हो जाता है दोस्तो श्रीमत भगवे तीता का चड़वा अध्याय ध्यान योग पर आधारित है तो इसी पर ही महराज श्री कृष्ण बोलते हैं कि अस्टांग योग का व्यास मन को वश्मे करने के लिए किया जाता है जिससे मन हमारे वश्मे होकर व्यक्ती का जो लक्ष होता है उसकी प्राप्ती होती है इसको समझे कि अगर व्यक्ती का मन है कि पढ़ाई में अच्छे मार्क लाएं तो उसी व्यक्ती का मन पूर्ण रूप से उसकी पढ़ाई पर होना चाहिए और अगर मालो की इसी स्थिती में उस व्यक्ति का मन उसके वश में नहीं है तब यह जो मन है यह आनंद की प्राप्ति के लिए पढ़ाई करने से हटकर यहां वहां डूलेगा और इसका परिणाम यह होता है की व्यक्ति को परिक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त नहीं होंगे उसकी परिक्षाओं का परिणाम अच्छा नहीं होगा लेकिन अगर यही स्थिती में जो हमारा मन है वह हमारे वश में है यानि कि दोस्तो जिस जगा पर हम अपने मन को लगाना चाहते हैं अगर वह हमारे मित्र के रूप में वहाँ पर लगा रहेगा तब यही मन हमारा सबसे बड़ा मित्र है क्योंकि जो मन हमारे वश में नहीं था वह यहां महां डोल कर हमारी पड़ाई को खराब कर दीता है लेकिन अब मन हमारे वश में है तब यही मन पूर्ण रूप से पड़ाई में लग कर आपकी पड़ी हुई एक एक चीज अपने ध्यान में रख कर आपी परिक्छाओं में यहें सहायता करता है और दोस्तो इसी तरह से जो कामक व्यक्ति होती है उनका मन होता है कि वह बार बार संभोग करें वीर नाश करें, हस्त मैथुन करें यह कह सकते हैं कि पौर्ण वीडियो देखें और अपने मन के गुलाम होकर वह व्यक्ति इस तरह के काम करता है तो इसके शरीर का सर्वनाश होगा उस व्यक्ति की आसमय मृत्य हो सकती है लेकिन अगर नहीं दूसरी तरह व्यक्ति का मन उसके वश में है तब यही मन जो की वासनाओं में उल्जे रहकर अपने समय की बरबादी करता है तो वही व्यक्ति अपने मन को अपने लक्ष की और लगा सकता है इससे क्या होता है कि समय की बरबादी भी बच जाती है और इसके साथ साथ व्यक्ति के लक्ष उसको प्राप्त हो जाता है तो दुस्तों आशा करता हूँ कि आपको शिरीमत भगवत गीता का यह शिलोक आपके जीवन में जरूर कारगर सित्त होगा आपने वीडियो यहां तक देखी आपका बहुत बहुत आभार धन्यवाद